Hello everyone and a warm welcome to Achievers YouTube channel.
A very good morning guys and a very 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 happy Sunday. दोस्तों, हर वीक की भांति आज भी आपका इस वीकली सेगमेंट में बहुत बहुत स्वागत है। आपको पता होगा कि हर एक संडे को हमारी टीम के द्वारा Weekly Current Affairs का रिवीजन कराया जाता है। तो बस आप लोग तैयार हो जाइए वीकली एक्सप्रेस पर जाने के लिए। आगामी 15 से 20 मिनट में, मैक्सिमम हो जाए 25 मिनट, उतने देर में आपको इस वीक के पूरे Current Affairs का रिवीजन बहुत ही शानदार तरीके से कराया जाएगा। यदि आपने किसी दिन का लेक्चर मिस कर दिया हो तो कोई चिंता की बात नहीं है, आप हमारे साथ बस अपना 20 मिनट व्यतीत कीजिए, आपका पूरा का पूरा Current Affairs का फिर से रिवीजन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग शुरू करेंगे इस वीक के Current Affairs को। उसके पहले यदि आप में से कोई हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको सभी आगे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं हम लोग Weekly Current Affairs को। Current Affairs का रोल आपके एग्जाम्स में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गया है, ये तो आपको पता ही होगा। आगामी 28 दिसंबर से एनटीपीसी के एग्जाम्स होने वाले हैं, तो दोस्तों उसके लिए भी Current Affairs आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा, जिन्होंने भी एनटीपीसी या ग्रुप डी का फॉर्म भरा होगा। एक बात और, आप लोग हमारे चैनल पर जाकर मंथली Current Affairs का वीडियो जरूर देख लीजिएगा, ठीक है, जिससे आपको आगे आने वाले एनटीपीसी की जो परीक्षा है उसमें Current Affairs से संबंधित कोई दिक्कत ना हो। और बहुत सारे स्टैटिक टॉपिक पर भी हमारे चैनल द्वारा वीडियो बनाया गया है, तो आप लोग जाइए उन सभी वीडियोज़ को देखिए, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद, और वैसे भी आज संडे है तो आप लोग पूरी दिन पढ़ाई कर सकते हैं, ओके। और ठंडी भी है तो घर में भी रहिएगा, ठीक है। तो ठंड के मौसम में अपना ख्याल रखते हुए दिन भर पढ़ाई कीजिए और अपने आगे 10 दिनों को जो आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये 10 दिन, उसको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट बनाइए अपने लिए, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, पहला प्रश्न को देखते हैं कि यूएई, बहरीन और सूडान के बाद इजराइल से अपना सामान्य संबंध करने वाला चौथा अरब देश कौन बना है, ठीक है। तो इसी साल यूएई, बहरीन और सूडान तीन देश इजराइल से अपना संबंध जो है ना सामान्य किया है और चौथा देश बना है मोरक्को। आपको एक बात ध्यान रखनी है कि ये सब में मध्यस्थता कौन कर रहा है, तो अमेरिका कर रहा है। आपको पता होगा कि डोनाल्ड ट्रंप को इसीलिए 2000 इस बार का जो नोबेल शांति का उसके लिए नॉमिनेट किया गया था, लेकिन दुर्भाग्यवश उन्हें मिला नहीं, ठीक है। तो ये बात था। अब दूसरे प्रश्न को हम लोग देखेंगे। दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस देश के स्टार फुटबॉलर पाओलो रोसी का निधन हो गया है। तो हाल ही में इटली के स्टार फुटबॉलर है पाओलो रोसी, इनका निधन हो गया है। ये एक जो वर्ल्ड कप के ये हीरो रहे थे फीफा वर्ल्ड कप के, उन्होंने इस उस फीफा वर्ल्ड कप में 6 गोल अकेले ही दागे थे, ठीक है। नाम याद रखिएगा पाओलो रोसी। और एक हाँ फुटबॉलर का नाम जब याद आया है तो एक और फुटबॉलर है जो इस साल उनका निधन हुआ है और आपके एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है डिएगो माराडोना, ठीक है। उनका नाम भी आप लोग याद रखिएगा क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपसे सिंपली प्रश्न पूछा जाएगा कि डिएगो माराडोना का संबंध किस खेल से है, ठीक है, या पाओलो रोसी का संबंध किस खेल से है। ओके, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न की ओर हम लोग चलेंगे। अगला प्रश्न है कि टाइम मैगजीन ने एरिक युआन को 2020 business person of the year नामित किया है, वह किस लोकप्रिय वीडियो चैट सेवा के सीईओ है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। पहला, टाइम मैगजीन क्या करता है, हर एक वर्ष पर्सन ऑफ the year नामित करता है, जिसमें इस वर्ष किसको नामित किया गया आपको अवश्य पता होगा, जी हाँ, जो बाइडेन और कमला हैरिस को। लेकिन business person of the year से किसे नामित किया गया है, तो ये जूम के सीईओ है। जूम वीडियो चैट सेवा है, आपको पता होगा, बहुत सारे लोग वीडियो चैट जूम के माध्यम से वीडियो कॉल क्या वीडियो क्लास भी किए होंगे, लाइव क्लास भी किए होंगे, ठीक है। तो बस जूम के सीईओ है, नाम याद रखिएगा आप लोग, एरिक युआन, और इसे टाइम मैगजीन द्वारा business person of the year से नामित किया गया है, ठीक है। चौथे प्रश्न को देखेंगे कि किसे W T A player of the year award से सम्मानित किया गया है। डब्ल्यू टी ए मतलब वर्ल्ड टेनिस एसोसिएशन, ठीक है। तो वर्ल्ड टेनिस एसोसिएशन द्वारा किसे player of the year award से सम्मानित किया गया है? सोफिया केनिन को। अब बाकी आपको पता होगा सोफिया केनिन के बारे में, जी हाँ, बहुत ही शानदार खिलाड़ी हैं। ओके, चलिए पांचवें प्रश्न को देखेंगे। यदि आपको लग रहा होगा कि मैं तेज में चल रहा हूँ, जी नहीं, मैं तेज नहीं हूँ। ये सारे प्रश्न आपको बहुत ही ज़्यादा डिटेल से कराए गए थे उस वक्त जब यह प्रश्न करवाया गया था, ठीक है। लेकिन अब ये आपको रिपीट करवाया जा रहा है, आपको रिवीजन करवाया जा रहा है, तो हल्का सा तेज होना लाजमी है। आप फोर जी के ज़माने में जी रहे हैं तो हल्का सा तेज होना पड़ेगा, ठीक है। पांचवें को देखेंगे हम लोग, पांचवें प्रश्न को कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय भारतीय महोत्सव 2020 की शुरुआत की गई, यह प्रत्येक वर्ष किनके सम्मान में मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष महाकवि सुब्रमण्यम भारती के सम्मान में भारतीय महोत्सव मनाया जाता है, ठीक है। महाकवि सुब्रमण्यम भारती जो है, ये आप लोग कह सकते हैं इन्हें तमिल के पितामह, तमिल भाषा के कवि के पितामह कह सकते हैं इन्हें, किन्हें? महाकवि सुब्रमण्यम भारती को, ठीक है। तो इन्हीं के याद में, इन्हीं के सम्मान में प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय भारतीय महोत्सव मनाया जाता है, ठीक है। अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि आरबीआई ने किस बैंक पर 10 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। तो यदि आप लोग आरबीआई की गाइडलाइंस को पूरा नहीं कीजिएगा तो आप पर जुर्माना लग सकता है और लगता भी है, ठीक है। तो आरबीआई ने एचडीएफसी पर उसकी गाइडलाइंस को फॉलो न कर पाने के कारण 10 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। चलिए अब थोड़ा सा एक काम कीजिए आप लोग, क्या कि कमेंट करके जवाब दीजिए। क्या जवाब देना है कि हाल फिलहाल में आरबीआई ने किसी बैंक का रजिस्ट्रेशन, किसी बैंक का कैंसिल कर दिया है, वो बैंक का नाम बताइए आप लोग, ठीक है। बस छोटा सा क्वेश्चन है, आप लोगों को बस एक पॉइंट में उत्तर देके निकल लेना है। ओके, अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे, नौवें प्रश्न को, कि किस संगठन ने बांग्लादेश बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार शुरू करने का फैसला किया है। तो यूनेस्को द्वारा यह फैसला किया गया है कि हम बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार देंगे। ठीक है, आपको एक बात ध्यान रखना है क्या कि बंगबंधु, बांग्लादेश के बंगबंधु के नाम से किसे जाना जाता है? तो शेख मुजीबुर रहमान को। ठीक है, बंगबंधु के नाम से किसे जाना जाता है? शेख मुजीबुर रहमान को। ओके, पुरस्कार नवंबर 2021 से मिलेगा और किस क्षेत्र में? रचनात्मक अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में दिया जाएगा। ओके, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश की सेना ने सेनाध्यक्ष जनरल एम एम नरवणे को गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मान से सम्मानित किया है? तो हाल फिलहाल में खाड़ी देश की यात्रा पर गए थे हमारे थल सेना के अध्यक्ष M M Naravane. M M Naravane का फुल फॉर्म मनोज मुकुंद नरवणे, जिन्हें इसी वर्ष थल सेना का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। एम एम नरवणे के पहले थल सेना के अध्यक्ष कौन थे? जनरल बिपिन रावत थे। और वो फिलहाल क्या है? चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है। ये बात आपको पता होगी। पहली चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का कमान किन्हें मिला है? जनरल बिपिन रावत को। खैर छोड़िए, अब हम प्रश्न की ओर आते हैं। प्रश्न बोल रहा है कि सेनाध्यक्ष जनरल एम एम नरवणे को गार्ड ऑफ ऑनर से किस देश से सम्मानित किया गया है? तो सऊदी अरब के द्वारा। और कुछ दिन पहले एक और घटना हुई थी क्या कि नेपाल की यात्रा पर जब गए थे जनरल एम एम नरवणे साहब, तो उन्हें क्या किया गया था? उन्हें एक और सम्मान से सम्मानित किया गया था। ठीक है, नेपाल का मानद जनरल का रैंक प्रदान किया गया था। ठीक है, यह परंपरा रही है कि यदि हमारे देश से कोई जाएंगे तो उन्हें जनरल रैंक प्राप्त की दिया जाएगा, ठीक है, सम्मान के रूप में, और यदि नेपाल से कोई आएगा तो उन्हें जनरल का रैंक दिया जाएगा सम्मान के रूप में। ठीक है, ग्यारहवें प्रश्न को देखेंगे, जो कुछ तो अच्छा हुआ 2020 में। प्रश्न को पढ़िए कि कोरोना वायरस के कारण लगाए गए लॉकडाउन की वजह से इस साल कार्बन डाइऑक्साइड के वैश्विक उत्सर्जन में निम्न में से कितने प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है? तो सात प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है। ठीक है, लॉकडाउन के कारण सात प्रतिशत कार्बन के उत्सर्जन में कमी आई है। ओके, अब देखिए एक बात और, बाइलिंगुअल प्रश्न रखा गया है आपके लिए, ताकि जो भाई बहन इंग्लिश के मीडियम से पढ़ रहे हो उन्हें दिक्कत ना हो। तो आप लोगों से गुजारिश है कि प्लीज़ बाइलिंगुअल वाले लोग भी देखा करें। और यदि वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, ऐसे ही आपको बेहतरीन प्रश्न मिलेंगे और बेहतरीन बातें सुनने को मिलेगी। ठीक है, और यदि शेयर करना चाहे अपने यार दोस्तों को तो आप फ्री है, आपका हाथ भी फ्री है, बस हाथ को रजाई से निकालिए और सब काम कर डालिए, क्योंकि आपका जो भविष्य है वो आपके हाथों में है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न है कि कर्नाटक के किस प्रसिद्ध संस्कृत विद्वान और कन्नड़ कवि का चौरासी वर्ष की आयु में उडुपी में निधन हो गया है? तो कर्नाटक के बहुत ही प्रसिद्ध विद्वान थे ये और संस्कृत के भी प्रचंड विद्वान थे। नाम इनका है बनंजय गोविंदाचार्य। ठीक है, ये सौ से ज़्यादा पुस्तक, सौ से क्या डेढ़ सौ से ज़्यादा पुस्तक संस्कृत में लिख चुके हैं। ठीक है, और संस्कृत व्याकरण के करीब चार हज़ार पृष्ठ लिखे हैं। कौन, नाम याद रखिएगा आप लोग, बनंजय गोविंदाचार्य, कर्नाटक के रहने वाले थे, संस्कृत के प्रसिद्ध विद्वान थे और साथ ही साथ कन्नड़ कवि भी थे। ओके, अब अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे। अगला प्रश्न है कि विजय दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 16 दिसंबर को विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। और इस वर्ष का विजय दिवस खास भी था। क्यों खास था? क्योंकि वो मैं आगे बताऊंगा, आगे इससे संबंधित एक और प्रश्न है, ठीक है, तो वो बात आगे बताई जाएगी। बाकी विजय दिवस क्यों मनाया जाता है ये तो आपको पता ही होगा। जी हाँ, उन्नीस में जो युद्ध हुआ था, बस इसी दिन हम लोग फतह प्राप्त किए थे, ठीक है। तो इसीलिए विजय दिवस मनाया जाता है। 1971 से युद्ध कब हुआ था, किस सॉरी 1971 में युद्ध किसके किसके बीच हुआ था, भारत और पाकिस्तान के बीच, और उसी समय बांग्लादेश का निर्माण हुआ था, यदि आपको याद हो तो, ठीक है। चौदहवें प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि सरकार ने टीकाकरण अभियान के प्रथम चरण में लगभग कितने लोगों को टीकाकरण करने की योजना बनाई है। तो सरकार बोली है कि हम लोग फर्स्ट फेज में 30 करोड़ लोगों का टीकाकरण करेंगे। हमारी जनसंख्या कितने करोड़ के आसपास है, 140 करोड़ के आसपास है। तो आगामी 4-5 साल में सभी को वैक्सीन मिल जाएगा, ठीक है। 4-5 साल तो मैंने बहुत ज़्यादा बोल दिया, 2 से 3 साल होते होते सभी को मिल जाएगा, ठीक है। फर्स्ट फेज में किसे मिलेगा, स्वस्थ पेशेवरों और श्रमिकों को, ठीक है, और जिनका उम्र 50 वर्ष के बाद है उनको, ओके। अब अगले प्रश्न को देखेंगे कि ब्लूमबर्ग न्यू एनर्जी फाइनेंस 2020 रैंकिंग में भारत कौन से स्थान पर रहा है, ठीक है। तो प्रत्येक वर्ष ब्लूमबर्ग द्वारा एनर्जी की रैंकिंग निकाली जाती है कि एनर्जी फाइनेंस में हर एक देश कौन से रैंकिंग पर है, तो इसमें भारत दूसरे स्थान पर है, ठीक है। और ज़्यादा कुछ इसमें बताने को है नहीं, हम डायरेक्टली अगले प्रश्न की ओर चलेंगे। अगला प्रश्न है कि हाल ही में आई किताब धर्मा के लेखक कौन है। अभी ये किताब आई नहीं है, आगे किताब आएगी, प्रश्न में थोड़ा सा एरर है लेकिन आप लोग समझ लीजिए। एक पुस्तक है धर्मा, इसके लेखक कौन है, बस आपसे यही पूछा गया है। तो इसके लेखक है अमीश त्रिपाठी। आपको पता होगा कि अमीश त्रिपाठी इसी तरफ की किताब लिखते हैं, ठीक है। जैसे राम के बारे में लिख दिए, इक्ष्वाकु वंशज ऑफ राम, इस तरह के बुक इनका रहता है, ठीक है। तो अमीश त्रिपाठी के बुक यदि आपको कोई डिवोशनल बुक लगे ना, तो वो यदि आप अमीश त्रिपाठी मारते हैं तो आपका 99% सही जाएगा, ओके। अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे। अगला प्रश्न है कि ओला भारत के किस राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर फैक्ट्री स्थापित करेगी। ओला, ओला उबेर का नाम आप लोग सुने होंगे, जी हाँ, ओला जो राइड सर्विस देती है, ठीक है। अब इसने निर्णय लिया है कि हम तमिलनाडु में दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर फैक्ट्री स्थापित करेंगे। स्कूटर मतलब बाइक, ठीक है। तो दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर फैक्ट्री ओला के द्वारा किस राज्य में खोला जाएगा, तमिलनाडु में। आप लोग ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए अब वह फिलहाल उस प्रश्न की बारी आ गई जिस प्रश्न का चर्चा मैंने ऊपर किया था। प्रश्न है कि 1971 के भारत पाक युद्ध की 50वीं वर्षगांठ के अवसर पर स्वर्णिम विजय मशाल की घोषणा किसके द्वारा किया गया। अभी आप लोगों ने ऑपरेशन विजय सॉरी विजय दिवस मनाया कुछ देर पहले, ठीक है। तो अब देखिए नरेंद्र मोदी द्वारा इस बार इसकी 50वीं वर्षगांठ थी, ठीक है। तो इसी के अवसर पर स्वर्णिम विजय मशाल की घोषणा की है। एक बात और, एक और पुस्तक रिलीज हुआ है इसी के अवसर पर, वो कौन सा पुस्तक है वो मैं आगे आने वाले 2-3 प्रश्नों में आपको बताऊंगा, ठीक है। इसके कुछ की पॉइंट्स है, ये तो मैं आपको बता ही चुका हूँ जो की पॉइंट्स है, ठीक है। अब अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि उन्नीस सौ उनसठ में प्रतिष्ठित उपाधि हिंद केसरी जीतने वाले किस प्रसिद्ध पहलवान का 86 वर्ष की आयु में निधन हो गया है, ठीक है। तो श्रीपति खानचलने का जो प्रसिद्ध हिंद केसरी सम्मान जीतने वाले भारतीय थे। ठीक है, इनका छियासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है। देखिए, निधन पर बहुत सारे लोगों का इस वर्ष निधन हो गया है, जो आपके एग्जाम्स के दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण है। बस आगे आने वाले दो तीन दिनों में आपको जितने भी महत्वपूर्ण निधन है आपके परीक्षा के लिए उसका वीडियो कराया जाएगा। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे कुछ की पॉइंट्स के बारे में। ये जो सम्मान है हिंद केसरी, इसके बारे में जानेंगे। तो भारतीय कुश्ती में इस किताब को बहुत ही प्रतिष्ठित माना जाता है। ठीक है, और उन्नीस सौ उनसठ में नई दिल्ली में रुस्तमे पंजाब बट्टा सिंह को हराकर हिंद केसरी का खिताब जीता था। ओके, तो आप लोग याद रखिएगा। अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम ने हाल ही में मानव विकास रिपोर्ट जारी की। रिपोर्ट के अनुसार भारत मानव विकास सूचकांक में कितने स्थान पर है? तो भारत थोड़ा सा पीछे रह गया है, मतलब पिछले साल से एक स्थान नीचे आ गया है। पिछले साल 130वें स्थान पर था, इस वर्ष 131वें स्थान पर है। थोड़ा सा हम लोग गड़बड़ कर दिए हैं। ठीक है, तो मानव विकास सूचकांक में जो हर एक वर्ष यूएनडीपी के द्वारा जारी किया जाता है। ठीक है, ओके, आप लोग याद रखिएगा किसके द्वारा जारी किया जाता है, ये भी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। किसके द्वारा जारी किया जाता है? यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, जिसे शॉर्ट में बोलते हैं यूएनडीपी। ओके, इस वर्ष की रैंकिंग 131वीं है, पिछले वर्ष का रैंकिंग 130वां था। ओके, अब अगले प्रश्न को देखिए कि हाल ही में इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक ने ग्राहकों को डिजिटल सुविधा प्रदान करने के लिए कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। देखिए, ग्राहकों को डिजिटल सुविधा प्रदान करने के लिए बहुत सारे मोबाइल ऐप्स हैं, जैसे फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम और बहुत सारे हैं, अमेजन पे, है ना। तो इसी कड़ी में इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक ने डाक पे नामक का एक ऐप लॉन्च किया है। ठीक है, इससे वो सारे आप काम कर सकते हैं जो पेटीएम, फ़ोनपे वगैरह पे आप करते हैं। ठीक है, याद रखिएगा कुछ की पॉइंट्स है, इसकी बातें जान लीजिए क्योंकि ये प्रश्न बार बार रिपीट होता नहीं है। MD and CEO of India Post Payments Bank कौन है? जे वेंकट रामू। ठीक है, इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक का उन्नीस सौ उनचास, ये छोड़िए आपके लिए महत्वपूर्ण नहीं है। इंडिया पोस्ट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है, ये आप लोग याद रखिएगा, न्यू दिल्ली में है। ओके, अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश पंद्रह दिनों तक चलने वाला लोसार त्यौहार मना रहा है? लोसार फेस्टिवल, एल से लोसार और एल से लद्दाख, आपको अवश्य याद होगा। ये अपना न्यू ईयर मनाता है लोसार फेस्टिवल के रूप में। ठीक है, कौन सा? लद्दाख, याद रखिएगा। देखिए यहाँ लिखा हुआ भी है क्या कि इसे लद्दाखी या तिब्बती नववर्ष के रूप में मनाया जाता है। ओके, और इसे तिब्बती बौद्ध धर्म के अनुसार नए साल के शुरुआत के रूप में मनाया जाता है, ये भी मैंने बताया। और यह लद्दाख के सबसे प्रमुख त्योहारों में से एक है। ओके, यह पंद्रह दिसंबर को शुरू हुआ है और अगले पंद्रह दिनों तक जारी रहेगा। ठीक है, अब अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि F I H men's hockey world cup 2023 के लिए भुवनेश्वर के अलावा दूसरे वेन्यू के रूप में किस शहर को चुना गया है? एफ आई एच मतलब इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन। ठीक है, इसका हुआ फुल फॉर्म। ओके, तो इसने 2019 में आपको यदि याद होगा कि इसका मेन वर्ल्ड कप कहाँ हुआ था, हॉकी का वर्ल्ड कप कहाँ हुआ था 2019 में, ये भी इंडिया में हुआ था और उड़ीसा में ही हुआ था। ठीक है, इस बार फिर अगले बार 2023 में जो अगला वर्ल्ड कप होना है वो फिर से इंडिया में ही होगा और कहाँ होगा?
ओडिशा में होगा, ठीक है, ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर में होगा और साथ ही साथ राउरकेला में भी होगा। आप लोग याद रखिएगा, दूसरी बार लगातार इंडिया में हो रहा है। 2019 में भी हुआ था, उड़ीसा में ही हुआ था, 2023 में भी होगा जो उड़ीसा में ही होगा। ओके, लेकिन सोच रहा है इस बार आदमी की भीड़ बढ़ जाएगा तो इसलिए एक और शहर का चयन किया गया है भुवनेश्वर के साथ साथ राउरकेला का। ठीक है, अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे। अगला प्रश्न है, द शौर्य अनबाउंड नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? देखिए, द शौर्य अनबाउंड ये पुस्तक भी विजय दिवस से ही रिलेटेड है, जो उन्नीस सौ इकहत्तर का भारत पाक युद्ध हुआ था उससे ही संबंधित है यह पुस्तक। पुस्तक का नाम है द शौर्य अनबाउंड और इसका विमोचन लोकसभा के अध्यक्ष अभी कौन है? ओम बिरला, उन्होंने ही किया है। ओके, ठीक है, अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं कि जम्मू कश्मीर में निर्माणाधीन दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे पुल का निर्माण कार्य कब तक पूरा होगा? आशा है कि 2021 तक यह रेल पुल बन जाएगा। दुनिया में सबसे ऊंचा है इसलिए यह महत्वपूर्ण है। भारत में बहुत सारी चीज़ नई नई हो रही है जो दुनिया में या तो पहली बार है या फिर भारत में पहली बार है। ठीक है, यह जो पुल है ना चेनाब नदी पर बनेगा, इसलिए आपको याद रखना है नदी का नाम। इसको हम फिलहाल चेनाब रेल ब्रिज बोल सकते हैं क्योंकि अभी से कोई नाम दिया नहीं गया है, तो अभी फिलहाल हम लोग याद रखने के लिए चेनाब रेल ब्रिज बोलते हैं। ठीक है, इसे तीन सौ उनसठ मीटर की ऊंचाई पर बनाया जा रहा है। यह जो फ्रांस का एफिल टावर है ना, जिसके सामने सब पकड़ पकड़ के उसको फोटो खिंचवाते हैं, उससे तीस मीटर ऊंचा होगा। ठीक है, इसे फिनलैंड और जर्मनी की कंपनी द्वारा डिजाइन किया गया है और यह कोंकण रेलवे द्वारा निष्पादित किया गया है। यह दुनिया का सातवां सबसे बड़ा आर्च आकार का पुल है। ठीक है, याद रखिएगा, यह दो सौ छियासठ किलोमीटर पर आवर तक की हवा की गति का सामना कर सकता है और इसका जीवन काल 120 साल है। मतलब अगले 120 साल तक के लिए हमें कोई डरने की जरूरत नहीं है, हम लोग आराम से उस पुल पर यात्रा कर सकते हैं। ठीक है, रेल के द्वारा। अब अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि किस कंपनी ने गोल्डन पीकॉक अवार्ड 2020 जीता है। ठीक है, तो S A I L, S A I L का फुल फॉर्म आप लोग जानते हैं ना? जी हाँ, बस नहीं जानते हैं, चलिए कमेंट करके आप लोग जवाब दीजिए। ठीक है, सेल को इस वर्ष का गोल्डन पीकॉक अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ओके, याद रखिएगा। अगले प्रश्न को देखेंगे। छोड़िए, आप लोग बहुत कामचोर हो गए हैं, आप लोग रिप्लाई नहीं दीजिएगा, कमेंट नहीं कीजिएगा आंसर का। भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड सेल का फुल फॉर्म होता है। ठीक है, जब भारत में सबसे बड़ी इस्पात उत्पादक कंपनी है और यह एक महारत्न सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है। इसका मुख्यालय हेडक्वार्टर जो है नई दिल्ली में है और अभी जो अध्यक्ष कौन है? अनिल कुमार चौधरी हैं। ठीक है, अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में दुनिया के सबसे बड़ी नवीकरणीय ऊर्जा पार्क का उद्घाटन किया है? तो बस जिस राज्य के हैं, किस राज्य के हैं? गुजरात में। तो मोदी जी ने गुजरात में दुनिया का सबसे बड़ा नवीकरणीय ऊर्जा पार्क, नवीकरणीय ऊर्जा मतलब जानते हैं ना? जी हाँ, रीन्यूएबल एनर्जी, जैसे सोलर एनर्जी हो गया, वाइंड एनर्जी हो गया। तो जी हाँ, जो इस ऊर्जा पार्क में होगा ना, तो प्रत्येक के लिए सेक्टर बटा हुआ है बराबर बराबर मात्रा में, सोलर एनर्जी के लिए भी और वाइंड एनर्जी के लिए भी। ठीक है, मैं लगता हूँ बराबर नहीं कर पाया, चलिए बराबर कर देता हूँ अब। ठीक है, तो सोलर एनर्जी और वाइंड एनर्जी दोनों का बराबर बराबर सेगमेंट दिया गया है इसमें। ठीक है, अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे। अगला प्रश्न है कि हाल ही में यूएनईपी द्वारा किस भारतीय व्यक्ति को young champions of the earth award से सम्मानित किया है? देखिए champions of the earth award से इस बार छह लोग को और young champions of the earth award से इस बार सात लोगों को सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो उसमें एक व्यक्ति इंडिया के हैं, इसलिए आपके लिए यह प्रश्न महत्वपूर्ण हो जाता है। ठीक है, तो young champions of the earth award से एक विद्युत मोहन को भी सम्मानित किया गया है जो कि इंडिया के हैं। छह अन्य लोगों को सम्मानित किया गया है, वो आपके लिए महत्वपूर्ण नहीं है। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होइएगा। Young champions of the earth award से सात लोगों को और champions of the earth award से छः लोगों को। लेकिन पिछले वर्ष champions of the earth award से नरेंद्र मोदी को सम्मानित किया गया था, आपको याद होगा तो। ठीक है, अब थोड़ा सा हम लोग यूएनईपी के बारे में जानते हैं। यूएनईपी का फुल फॉर्म क्या होता है? यूनाइटेड नेशंस इन्वायरमेंटल प्रोग्राम। ठीक है, विद्युत मोहन जो है को फाउंडर ऑफ ताकचर के हैं। ताकचर क्या करता है, जो इनकी कंपनी वो क्या करता है, यह पोर्टेबल और सस्ती बायोमास उन्नयन उपकरण बनाता है। ठीक है, जो किसानों को अतिरिक्त आय अर्जित करने की अनुमति देता है। ओके, तो नाम याद रखिएगा आप लोग, विद्युत मोहन, और इन्हें किस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? Young champions of the earth award. ठीक है, अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं, उनतीसवें प्रश्न को, कि हाल ही में अमेरिका के किस देश के प्रति सख्त रुख दिखाते हुए करेंसी मैनिपुलेटर्स यानी मुद्रा में हेरफेर करने वाले देशों की निगरानी सूची में डाल दिया है? तो भारत को डाला है। इससे हमें कुछ फर्क पड़ने वाला है नहीं। देखिए अब हम लोग क्या करते हैं, पहले हम लोग क्या करते थे कि अपना जो डील करते थे ना विदेश से, वो डॉलर में करते थे, तो जिससे अमेरिका को फ़ायदा हुआ। कोई देश मान लीजिए हम लोग खाड़ी देश से अब कुछ डील कर रहे हैं, तो वो पहले अमेरिका के पास उससे कुछ किए तो अमेरिका के पास हमें देना पड़ता था। ठीक है, रुपया मान लीजिए डॉलर में किए तो वो अपना रुपया वहाँ देगा अमेरिका से, वो डॉलर में कन्वर्ट कराएगा। अब इंडिया अपना रुपया देगा, वो डॉलर में कन्वर्ट कराएगा, तो ये थोड़ी सी दिक्कत हो जाती थी। अब हम लोग क्या करते हैं कि अपने खुद से कॉन्टैक्ट कर लेते हैं कि चलो भाई हम आपका रुपया से काम चला लेते हैं, आप अपना रुपया मेरे रुपया से काम चला लीजिए। तो इसी सबको देखते हुए अमेरिका भारत को करेंसी मैनिपुलेटर्स की निगरानी सूची में डाला है। ठीक है, बाकी चीन इस सूची में पहले से ही है, लेकिन इससे कोई दिक्कत नहीं है और कोई फर्क पड़ने वाला भी नहीं है। ठीक है, अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि हाल ही में किस देश को अगले दो ओलंपिक या अगले दो साल के लिए किसी भी विश्व चैंपियनशिप में अपने नाम, ध्वज और राष्ट्रगान का उपयोग करने से प्रतिबंधित कर दिया है। तो अगला दो ओलंपिक, समर ओलंपिक और विंटर ओलंपिक में रूस को प्रतिबंधित कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि बाडा ने इस पर एक प्रतिबंध की पेशकश की थी, ये कुछ गड़बड़ी कर दिया था। ठीक है, तो इसीलिए बाडा तो बोला था कि चार साल की सजा दो, लेकिन ये दो साल में ही बच गया है। चलिए अगले प्रश्न को देखिए कि पोलैंड के किस फुटबॉल खिलाड़ी ने हाल ही में फीफा बेस्ट मेंस प्लेयर का अवार्ड जीता है? तो पोलैंड के रॉबर्ट लेवांडोव्स्की ने FIFA best men's player award जीता है। रोनाल्डो और मेसी को इसने पीछे छोड़ दिया है। और वोमेन में कौन अवार्ड जीता है ये? तो लूसी ब्रॉन्ज ने। ठीक है, तो लूसी ब्रॉन्ज में वोमेन में यह अवार्ड जीता है। ओके, अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे। अगला प्रश्न है कि ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स 2020 में भारत की रैंकिंग क्या है? तो भारत की रैंकिंग जो है एक सौ ग्यारहवां। ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स किसके द्वारा पब्लिश किया जाता है? तो काटो इंस्टीट्यूट और फ्रेजर इंस्टीट्यूट के द्वारा, ठीक है। 2019 की रैंकिंग क्या थी भारत की? चौरानवे थी और इस वर्ष एक सौ ग्यारह है। तो हम लोग और पीछे होते जा रहे हैं, जो कि एक दुख की बात है, ठीक है। कुछ और बातें इसके लिए जान लीजिए कि फर्स्ट पर कौन है? न्यूजीलैंड है। सेकंड पर कौन है? स्विट्जरलैंड। और थर्ड पर हांगकांग है। और सबसे अंतिम में कौन है? सीरिया है। ओके, अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे। अगला प्रश्न है कि पेटा इंडिया ने निम्न में से किस अभिनेता को साल 2020 का हॉटेस्ट वेजिटेरियन सेलिब्रिटी ट्रॉफी से सम्मानित किया गया है? पेटा इंडिया का पर्सन ऑफ द ईयर भी यही बने थे, कौन? सोनू सूद, आपको यदि याद हो तो। चलिए इस प्रश्न में कोई दम है नहीं। अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि ओलंपिक परिषद के द्वारा 2030 एशियाई खेलों की मेजबानी किसके द्वारा करने की घोषणा की गई है? तो कतर के द्वारा। अब फिलहाल देखिए 10-15 साल पहले ही ये डिसाइड हो जाता है कि ओलंपिक कहाँ होगा, क्योंकि उसकी आयोजन में उसकी तैयारी करने में काफ़ी समय लगता है, ठीक है। 2030 का एशियाई खेल कहाँ होगा? कतर में होगा, ठीक है, याद रखिएगा। अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि हाल ही में जियो स्टेशनरी ट्रांसफर ऑर्बिट में सी एम एस जीरो वन संचार का उपग्रह कहाँ लॉन्च किया गया है? तो भारत के द्वारा सी एम एस जीरो वन का लॉन्चिंग किया गया है। यह एक संचार उपग्रह है। पिछला संचार उपग्रह देखिए, कोई भी उपग्रह जाता है तो उसका एक टाइम पीरियड होता है। उस टाइम पीरियड के भीतर अपने आप को अपग्रेड करने के लिए, अपने आप को और बेहतर करने के लिए आपको एक और सैटेलाइट भेजने की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो भारत ने एक और नई सैटेलाइट भेजा है जिसका नाम है C M S zero one. Okay, अब अगले प्रश्न को देखेंगे, शायद हमारा ये आज का अंतिम प्रश्न होगा। जी हाँ, अगला प्रश्न है कि हाल ही में हैदराबाद का कौन सा पार्क आईएसओ सर्टिफिकेशन प्राप्त करने वाला देश का पहला चिड़ियाघर बन गया है? हैदराबाद का Nehru zoological park ISO certificate, आपको याद होगा, बहुत जगह आप लोग देखते होंगे आईएसओ रेशियो करके 2000 जो भी लिखा रहता है, तो आईएसओ 2015 का सर्टिफिकेट मिला है किसको? नेहरू जूलॉजिकल पार्क को, जिसे शॉर्ट में एनजेडपी बोलते हैं, ठीक है, नेहरू जूलॉजिकल पार्क। और यह, यह ऐसा पहला पार्क बन गया इंडिया में जिसे आईएसओ सर्टिफिकेट प्राप्त हुआ है। कहाँ है नेहरू जूलॉजिकल पार्क? हैदराबाद में है, तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में है, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। तो आई होप आपको आज का सेशन बहुत ही मज़ा आया होगा। आज के सेशन में Weekly Current Affairs का सेक्शन आपको बहुत ही अच्छा लगता होगा, और यदि अच्छा लगता है तो प्लीज़ उसी के लिए आप लोग एक लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड जोन में शेयर जरूर कर दीजिए, ठीक है। इससे हमारा हौसला अफजाई होता है और हम हमेशा आगे बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर वीडियो लाने के लिए तत्पर बने रहते हैं, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, ठंड बहुत है, आप लोग ख्याल रखिएगा अपना, घर पर ही रहिएगा और फिलहाल कोरोना से भी बच कर रहना है आपको, ठंड से भी बच कर रहना है। तो चलिए घर पर ही रहिए, खूब मन लगाकर एनटीपीसी की 10 दिन में रिवीजन कर डालिए। ओके, आप सभी लोगों को ऑल द बेस्ट आगे आने वाले एग्जाम्स के लिए, ठीक है। जय हिंद, शिवम साइनिंग ऑफ।